सर्वेभ्यो नमः। देववाणी संस्कृतम यूट्यूब चैनल में आप सभी संस्कृत प्रेमियों का हार्दिक अभिनंदन है। मित्रों, यदि आपने अभी तक देववाणी संस्कृतम यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप अभी देववाणी संस्कृतम यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें तथा संस्कृत शिक्षण की सभी कक्षाओं का नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए घंटी को भी, वेल को भी ऑन कर लीजिएगा, जिससे आपकी कोई कक्षा मिस ना हो सके। यह निःशुल्क अभियान चल रहा है, आपसे कोई शुल्क नहीं लिया जाता है। आइए मित्रों, आज हम हितोपदेश की पांचवी कक्षा को पढ़ते हैं, फिफ्थ क्लास को पढ़ेंगे। अभी तक मैंने आपको चार कक्षाएँ पढ़ा दी हैं। चलिएगा, गत कक्षा में जहाँ तक हमने पढ़ लिया था उससे आगे पढ़ना आरंभ करते हैं। यहाँ तक गत कक्षा में पढ़ाया था कि एक राजा था, एक राजा था सुदर्शन नाम का, ठीक है, और वो पाटलिपुत्र में रहता था। तो पाटलिपुत्र में भागीरथी के तीर पर जो पाटलिपुत्र नाम का नगर है वहाँ पर रहता था। तो उसने एक दिन उसके नगर में कोई व्यक्ति आया, अज्ञात व्यक्ति, उसके मुख से उसने दो श्लोक सुने थे, वो मैंने आपको समझा दिए थे ये श्लोक। तो उन श्लोक को सुनकर के राजा अपने पुत्रों के बारे में सोचने लगा कि यदि ये श्लोक की बात सही है तो मेरे पुत्रों का क्या होगा, मेरे पुत्रों तो इस श्लोक के विपरीत ही जा रहे हैं। अर्थात ये श्लोक जैसा कह रहा है कि व्यक्ति को जैसा होना चाहिए मनुष्य को, उसके विपरीत ही है मेरे पुत्र। तो तो वो सोचने लगा, चिंतया मासा, वो सोचने लगा और क्या सोचने लगा, उसी भाव को पंडित नारायण जी ने श्लोकों के माध्यम से यहाँ पर हमारे लिए प्रस्तुत किया है। क्या सोचने लगा वो राजा, आइएगा श्लोक के माध्यम से श्लोक पढ़ लेते हैं पहले, ठीक है।
तो स राजा चिंतया मास, उस राजा ने सोचा, सोचने लगा। क्या सोचने लगा? कोर्थ पुत्रेण जातेन यो न विद्वान् न धार्मिकः। काणेन चक्षुषा किं वा? चक्षुपीडैव केवलम। क्या कह सोचने लगा राजा? राजा सोचने लगा कि श्लोक सरल है, ठीक है? बिल्कुल इसमें अन्वय भी अपने आप लगाई हुआ है पूरा, ठीक है? को अर्थ माने कहा अर्थ पुत्रेण जातेन, ठीक है? माने पुत्रेण जातेन कहा अर्थ। अर्थ का अर्थ है यहाँ पर प्रयोजन। अर्थ का क्या अर्थ है यहाँ पर? प्रयोजन। तो उत्पन्न हुए पुत्र से कहा अर्थ क्या प्रयोजन? माने माने इस प्रकार के पुत्र से उत्पन्न हुआ है, उससे क्या प्रयोजन? किस प्रकार का पुत्र कहते हैं? यो न विद्वान न धार्मिक। जो विद्वान, माने यह विद्वान न अस्ति, जो विद्वान नहीं है, अर्थात जिसने स्टडी नहीं की है, अध्ययन नहीं किया है शास्त्र आदि का, और न धार्मिक, और ना ही उसके अंदर कोई धर्म कर्म के लक्षण है, अर्थात वो धर्म <laughs> धर्म आदि को करना जानता ही नहीं है, वो धर्म का काम करता ही नहीं है। तो कहते हैं इस प्रकार के उत्पन्न हुए पुत्र से क्या लाभ? कोई लाभ नहीं है। इसका अर्थ यह निकल के आया कि जो पुत्र ना तो विद्वान बना, पढ़ता लिखता नहीं है, और ना ही धार्मिक व्यक्ति बना, तो ऐसे पुत्र का कोई लाभ नहीं है। फिर उपमा देते हैं, लोक की एक उपमा देते हैं कि जैसे लोक में, माने वो पुत्र ऐसा ही है जैसे लोक में कहते हैं काणे न चक्षुषा किंबा, किसी व्यक्ति की आँख है और आँख है वो काणी, माने आँख है माने वो फूटी जिसको बोलते हैं, दिखता ही नहीं उससे। तो कहते हैं फू, फूटी आँख से, माने काणी आँख से मनुष्य को क्या प्रयोजन? कोई प्रयोजन तो नहीं है। क्या प्रयोजन है? उससे दिखता ही नहीं है। जिससे दिखता है उससे तो प्रयोजन है। आँख का काम क्या है? देखना। और जिस आँख से दिखता ही नहीं है वो फूटी हुई है अथवा काणी है, काणी का अर्थ यही होता है कि वो दिखता नहीं है, तो उस आँख से कोई प्रयोजन नहीं, उस आदमी को कोई भी लाभ नहीं, उल्टी हानि है। क्या हानि है? कहते हैं।
चक्षुपीड़ैव केवलम। कहते हैं जिस पर, जैसे उस आँख से उस व्यक्ति को पीड़ा ही मिलेगी, कष्ट ही मिलेगा। कष्ट कैसे मिलेगा? लोग उसको काना बोलेंगे, लोग उसको काना बोलेंगे, माने चक्षु पीड़ा एव केवलम, माने चक्षु चक्षु की पीड़ा ही मिलेगी उस व्यक्ति को और कुछ नहीं मिलेगा। मैं लोग उसको काना बोलेंगे तो अंदर से दुख तो होगा ही कि मेरे को काना बोल रहा है। ठीक इसी प्रकार से जो पुत्र ना तो विद्वान बना ना वो धार्मिक बना, तो उस पुत्र से कोई लाभ नहीं है, उल्टा क्या है, दुख ही मिलेगा। गलत कार्य कर करके आएगा, लोग गाली देंगे, लोग झगड़ने के लिए आएँगे, ठीक है, मारने पीटने के लिए आएँगे। तो वो राजा सोचने लगा कि भाई मेरे पुत्र तो ऐसे दुष्ट हैं, ये बात भी सटीक बैठ रही है भाई, इससे मेरे पुत्रों से तो कोई लाभ ही नहीं है मुझे, कोई भी लाभ नहीं है। ठीक है, बहुत अच्छी शिक्षा दी है। इससे हम सभी को क्या शिक्षा मिल रही है कि भाई यदि पुत्र को पैदा किया है तो उसको विद्वान और धार्मिक जरूर बनाना चाहिए। हमारा पूरा पुरुषार्थ रहना चाहिए कि उसको पूरा प्रयास करें, पढ़ाएँ लिखाएँ, अच्छा व्यक्ति बनाएँ। ठीक है, कभी-कभी ऐसा होता है कि अच्छा बनाते बनाते भी, धार्मिक बनाते बनाते भी वो नहीं बनता, उसके अपने संस्कार होते हैं। परंतु हमारा माता पिता का प्रथम कर्तव्य क्या होना चाहिए कि पहले उसको धार्मिक बनाएँ, अच्छा विद्वान बनाएँ, पढ़ाएँ लिखाएँ, ठीक है, फिर उसका अपना है। परंतु आजकल के माँ बाप ऐसा नहीं करते। बहुत सारे माँ बाप तो ऐसे ही सोच लेते हैं, भाई जो बनना होगा सो बन जाएगा, उसके भाग्य में जो लिखा होगा वही बनेगा। पुत्र तो पैदा स्वयं कर दिया और उसको अच्छा बनाने की बात आई तो उसके भाग्य पर छोड़ दिया। <laughs> तो उसके भाग्य पर छोड़ दिया। तो ये गलत बात है। भाग्य भाग्य की बात छोड़ करके हमने पुत्र को जन्म दिया है तो हमारा काम क्या है, उसको विद्वान बनाना, धार्मिक बनाना, ठीक है। बाद में जो होगा सो जय श्री राम, ठीक है। तो हम सभी माता पिता का कर्तव्य बनता है कि अपनी संतान को, पुत्र का अर्थ है संतान है, ऐसा नहीं कि केवल पुत्री पुत्र है, पुत्री नहीं है, पुत्री भी है। संस्कृत साहित्य में पुत्र का अर्थ होता है पुत्र और पुत्री माने संतति, संतान, दोनों को ठीक रखना है, ठीक है। ऐसा नहीं कि पुत्री को पढ़ाई लिखाई नहीं, उसको धार्मिक नहीं बनाए, नहीं, वो भी ऐसा ही है, ठीक है।
तो ये कहा, कोऽर्थः पुत्रेण जातेन यो न विद्वान्न धार्मिकः काणेन चक्षुषा किं वा चक्षु पीड़ैव केवलम। सरल अर्थ है, बिल्कुल मैंने बता दिया आपको, चलिए आगे आ जाइए। और राजा कहता है कि, और सोचता है अपने पुत्रों के बारे में कि अजातमृत मूर्खाणाम वरमाद्यौ न चान्तिमः सकृत दुख करावाद्या वंतिमस्तु पदे पदे। ठीक है? ये भी बहुत सुंदर श्लोक है। कहा कि अजात और मृत और मूर्ख, तीन प्रकार के पुत्रों को यहाँ पर उसने वर्णन किया कि अजात माने जो उत्पन्न ही नहीं हुआ ऐसी संतान। मानिएगा कोई संतान उत्पन्न ही नहीं हुई। अजात माने जो उत्पन्न नहीं हुआ। और एक उत्पन्न हुआ पर वो मर गया। मर जाते हैं कभी, ठीक है, संतान उत्पन्न होती है, मर जाती है। और एक मूर्ख उत्पन्न हुआ, ज़िंदा भी है पर वो मूर्ख है। <laughs> ना तो वो विद्वान है, ना वो धार्मिक है, अर्थात वो मूर्ख है। तो कहते हैं अजात मृत मूर्खाणाम। अजात माने जो उत्पन्न नहीं हुआ है, इस प्रकार की कोई संतान संतान माने उत्पन्न नहीं हुई है तो वो संतान ही नहीं है वास्तव में, माने उत्पन्न नहीं हुआ है। और मृत माने मरा हुआ जो मर गया है, और एक मूर्ख संतान, ठीक है। इन तीनों में कहते हैं वरम वरम का अर्थ है अच्छा है। कौन सी अच्छी है? कहते हैं आद्यौ, माने आदि वाली दो तो ठीक है, एक तो संतान का उत्पन्न ना होना भी ठीक है, और होकर के वो मर जाए तो भी ठीक है, मर जाए तो भी ठीक है, परंतु कहते हैं न च अंतिमा, मूर्ख संतान श्रेष्ठ नहीं है, मूर्ख तो अच्छी नहीं है। देखो संतान अच्छी बने, श्रेष्ठ बने, धार्मिक बने, विद्वान बने तो तो कहने ही क्या है, परंतु फिर यदि जो संतान उत्पन्न नहीं हुई है उसका उतना कष्ट नहीं है, और जो होकर के मर गई है उसका भी उतना कष्ट नहीं है, परंतु क्या है, जो होकर के उत्पन्न होकर के अभी जिंदा है और मूर्ख है उसको कहते हैं वो अच्छी नहीं है। क्यों? क्यों अच्छी नहीं है? वो नीचे बता रहे हैं आगे। कहते हैं सकृत दुख करा करावाद्या अंतिमस्तु पदे पदे। इसमें ऐसे होगा, सकृत माने अलग है ये, ठीक है? दुख करऊ, ऐसा दुख करऊ और आद्यऊ और अंतिमः तू पदे पदे, इस प्रकार से इसका विग्रह होगा। तो क्या सकृत माने एक बार। ये तो हमने संस्कृत शिक्षण की कक्षा में आपको पढ़ाया है। सकृत अव्यय, सकृत का अर्थ क्या है? एक बार। कहते हैं दुख करऊ आद्यऊ। आद्यऊ माने ये आदि वाली जो दो प्रकार की संतान, अज्ञात अजात और मृत, जो उत्पन्न नहीं हुई है और जो उत्पन्न होकर मर गई है। ये कहते हैं ये दो दुख करो माने दुख देने वाली होती है दोनों, परंतु क्या है, एक ही बार दुख होता है। उत्पन्न नहीं हुआ तो बस भाई नहीं उत्पन्न हुआ, सोच के मन में ठीक है दुख हो गया जी, उत्पन्न नहीं हुआ, ठीक है। प्रयास किया, एक स्त्री पुरुष ने प्रयास किया पर उत्पन्न ही नहीं हुआ, ठीक है। एक हुआ परंतु मर गया किसी कारण से, तो एक बार दुख देते हैं बस, ठीक है। परंतु कहते हैं अंतिमस्तु पदे पदे, परंतु ये अंतिम माने मूर्ख, मूर्ख तू माने तो पदे पदे माने बार बार पद पद पर दुख देगा, नई नई समस्याएँ खड़ी करता रहेगा और दुख मिलता ही रहेगा, माँ बाप को तंग करता ही रहेगा, माँ बाप को मूर्ख संतान तंग करती रहेगी, आराम की नींद नहीं से नहीं सोने देगी, चैन का जीवन नहीं जीने देगी, ठीक है। उसकी धन संपत्ति को भी नाश कर देगा, अपमान भी कराएगा, बदनामी कराएगा, अपयश कराएगा, सब कुछ कराएगा, और जब तक वो मरेंगे नहीं तब तक उनको परेशानी करता रहेगा, ठीक है। तो इसलिए राजा ने सोचा कि भाई ये तो मेरे पुत्र हैं, महामूर्ख, मूर्ख नहीं हो महामूर्ख है, और ये तो बहुत कष्ट है मेरे लिए, ये तो मेरे जीवन का पूरा दुख भरा काल हो गया, समय हो गया, छुटकारा नहीं मिल रहा। और कहते हैं, और क्या बताते हैं, आइएगा पहले श्लोक का अर्थ बता देते हैं आप सभी को। किंच, किंच का जब हम यहाँ पर बताएँगे, किंच का अर्थ होगा लो, और भी, और भी ऐसी विषय में और भी सुनो, ठीक है। ऐसा किंच का अर्थ ऐसा आएगा, किंच माने और भी लो, और भी ऐसी विषय में और सुन लो।
वरम गर्भस्रावो वरम ऋतिषु नैवाभिगमनम। वरम जाता प्रेतो वरमपि च कन्यैव जनिता। वरम वन्ध्या भार्या वरमपि च गर्भेषु वसतिर्। न च विद्वान् रूपद्रवेण गुणयुक्तोऽपि तनयः। ठीक है? कहते हैं कि सुनो जी, और भी है। वरम गर्भस्राव। माने मूर्ख पुत्र से तुलना कर रहे हैं कि मूर्ख पुत्र से तो बढ़िया है कि गर्भ का स्राव हो जाए, माने गर्भपात हो जाए। ठीक है? गर्भपात माने बच्चा पेट में माँ के है तो वो आ, मतलब उसका जो पूरा समय होता है उससे पहले ही वो आ, गर्भपात अर्थात वो नष्ट हो जाए। ठीक है? वो श्रेष्ठ है, वो अच्छी बात है। ठीक है? वरम ऋतुषु न एव अभिगमनम। और कहते हैं कि अच्छा है कि ऋतु काल में, ऋतु काल में अर्थात जब स्त्री का आ, जब उसका टाइम आता है, टाइम के बाद का जो समय होता है वो ऋतु काल अर्थात उस समय आ, स्त्री पुरुष आपस में संबंध करके संतान को जन्म देते हैं। तो कहते हैं ऋतु काल में, ऋतु काल में अर्थात जैसे ही पीरियड टाइम समाप्त होता है उसके बाद कहते हैं कि स्त्री और पुरुष का नैव अभिगमनम, माने आपस में आपस में संबंध बना न बनाना ही श्रेष्ठ है। अर्थात संतान के उत्पत्ति न करने के लिए मन में विचार करना और उसमें संबंध ना करना ही अच्छा है। ठीक है। वरम जाता प्रेतो, ठीक है। और कहते हैं अच्छा है कि जाता माने उत्पन्न हुआ, प्रेता माने मर जाए, माने आया चला गया, प्रेता माने आया और चला गया। माने प्रेत का अर्थ क्या, भूत प्रेत कुछ नहीं होता। प्रेत का अर्थ होता है शरीर से निकल जाना आत्मा का, ठीक है। और कहते हैं वरम अपि च कन्या एव जनिता।
क्या और वरम माने और भी अच्छा है कि कन्या एवं जनिता। ये उस समय की बात है, परंपरा तब कन्या और आ, क्या है, बालक में लड़के में भेद समझा जाता था, अब भी समझा जाता है, गलत बात है परंतु ठीक है। कहते हैं पुत्र कन्या उत्पन्न हो जाए वो भी ठीक है, मूर्ख पुत्र से तो अच्छी बात है, कन्या उत्पन्न हो जाए तो अच्छी बात है, ठीक है। तो कन्या एवं जनिता, कन्या उत्पन्न हो जाए वो भी ठीक है। कहते वरम वंध्या भार्या, और यदि वो भी अच्छा है, क्या अच्छा है, यदि पत्नी वंध्या हो, अर्थात बांझ बोलते हैं जिसको, अर्थात वो उसके अंदर संतान उत्पन्न करने की शक्ति ही नहीं है, ऐसी पत्नी हो, माने बंध्या भार्या माने पत्नी, बांझ पत्नी हो, वो भी ठीक है। और कहते हैं वरम अपि च गर्भेशु वसतिर, कहते हैं च माने और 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 वह भी श्रेष्ठ है। क्या श्रेष्ठ है? कहते हैं यदि गर्भेशु माने गर्भ में, बहुवचन दिया है परंतु एक ही वचन है यहाँ, गर्भ में वसति माने संतान गर्भ में ही अंदर रहे, बाहर आए ही नहीं, वो भी श्रेष्ठ है, वो भी अच्छा है, ठीक है। परंतु कहते हैं न च और अविद्वान रूप द्रविण गुण युक्ता अपि तनयाः न वरम। <laughs> कहते हैं कि रूप माने अच्छा सुंदर है, गोरा है, एकदम चट्ट है, <laughs> ठीक है, मोटा हट्टा कट्टा है एकदम, और द्रविण माने धन संपत्ति भी है उसके भाग, अर्थात आपके जो धन संपत्ति आपके माध्यम से उसे मिल गई है, ठीक है। और गुण, उसके अंदर गुण भी है, गुण माने विनम्रता से बात करता है, नमस्ते कर लेता है, ठीक है, नमस्ते कर लेता है, आदर सत्कार कर लेता है। परंतु कहते हैं ऐसी संतान परंतु अविद्वान है, पढ़ी लिखी नहीं है। <laughs> इसका मतलब ये नहीं है कि आप बिना पढ़े लिखे यदि भोले भाले तो अच्छे हैं, नहीं नहीं। कहते हैं रूप भी है, धन भी है, द्रविण माने धन, और गुण आपके अंदर जो गुण होने चाहिए अर्थात विनम्रता आदि वो भी है। परंतु क्या है, ऐसे तनय हमारे पुत्र संतान अविद्वान, अविद्वान है तो कहते हैं न वरम, वो श्रेष्ठ नहीं है। वरम का यहाँ अध्याहार कर दे।
अर्थात रूप, धन और गुणों से युक्त संतान यदि अविद्वान है, शास्त्रों की जाता नहीं है तो क्या है, वो अच्छी नहीं है। बिल्कुल अच्छी नहीं है। ये ये कहते हैं इस श्लोक के माध्यम से। कई प्रकार की संतानों का वर्णन कर दिया जी, ठीक है, समझ लीजिएगा। अर्थात मूर्ख मूर्ख संतान की इतनी निंदा की जा रही है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर इसका मतलब ये नहीं कि इस प्रकार की संतान हो, ऐसा नहीं है। यहाँ पर मूर्ख संतान की निंदा करके ये समझाया जा रहा है कि भाई संतान को हमेशा पढ़ाना लिखाना चाहिए, ये परम कर्तव्य है, उसको अच्छा बनाना चाहिए, ठीक है। केवल उसको अच्छा माने कुछ विनम्रता आदि से व्यवहार सिखा देना है का नाम विद्वान नहीं है। विद्वान माने उसको पढ़ाना लिखाना निपुण बनाना चाहिए, ठीक है, उस पर ज़ोर है। चलिएगा, और क्या कहते हैं देखते चलिएगा। हाँ तो आज की कक्षा में इतना ही करेंगे। तो ये तो मूर्ख संतान की निंदा दिखा दी, ठीक है। अब कहते हैं आगे और भी है कि उसमें मूर्ख पुत्र की निंदा भी दिखाई गई है और श्रेष्ठ पुत्र की संतान का भी वो वर्णन किया गया है, ठीक है। देखते हैं, दो श्लोक हैं और चलिएगा आगे की कक्षा में पढ़ेंगे इसको, ठीक है। आज इतना हम अब व्याकरण देख लेते हैं जी। क्या कहा देखिएगा, को अर्थ, तो अलग अलग करेंगे तो क्या है, काहा अर्थ। कौन सी संधि हुई है यहाँ पर, अतो रो रप्लुता दप्लुते, ठीक है, आपको पढ़ा दी गई है, मैं अब केवल सूत्र बताऊँगा आपको, ठीक है। अतो रो रप्लुता दप्लुते से रू के रेफ को उ हो गया है, फिर आद गुणा लग गया है, फिर एंगह पदांता दत्ती लग गया है, ये तीन सूत्र यहाँ पर लगे हैं। पुत्रेण जातेन को अर्थ, ये आपको बताया था कि जब किम शब्द प्रयोजनवाची हो या अर्थ शब्द प्रयोजनवाची हो तो उसके योग में कौन सी विभक्ति होती है, तृतीया, ये पढ़ाई थी। तो यहाँ पर ये क्या है, अर्थ प्रयोजनवाची है, तो इसलिए यह पुत्रेण जातेन में तृतीया हो गई है, ठीक है।
यो नह तो अलग अलग करेंगे, याह नह, कौन सी संधि हुई है? हशिच। विद्वान न, ये तो सामान्य अलग अलग है, ठीक है। धार्मिक प्रथमा व्यक्ति एक वचनांत है, माने वह धार्मिक और ये क्या है, इसके विशेषण है, ठीक है, जो धार्मिक और विद्वान नहीं है। काणेन चक्षुषा किंबा, ठीक है, यहाँ पर किम भी शब्द क्या है, प्रयोजनवाची है। तो काणेन चक्षुषा ये तृतीया के दोनों है, तो यहाँ पर भी इसी के समान तृतीया हो गई है, ठीक है। चक्षु पीड़ा एव, तो अलग है, चक्षु पीड़ा अलग है और एव अलग है। कौन सी? पहले चक्षु पीड़ा में समास हुआ है, माने चक्षुषाह, चक्षु के द्वारा पीड़ा, ऐसा अर्थ है, ठीक है, तृतीया होगा इसमें। चक्षुषा पीड़ा, चक्षु पीड़ा, माने उस काणी आँख के द्वारा पीड़ा माने कष्ट। तो यहाँ तृतीया तत्पुरुष समास हो गया, चक्षुषा पीड़ा, चक्षु पीड़ा, माने आँख के द्वारा पीड़ा, कष्ट। और एवं इसके साथ संधि हो गई है, कौन सी? वृद्धि रेची, वृद्धि रेची संधि हो गई, आई हो गया। केवलम, ठीक है, ये प्रथमा व्यक्ति एक वचनांत है, केवलम, ठीक। चलिएगा, ये इसमें व्याकरण हो गया आपका। चलिए, अजाता मृता मूर्खाणाम, ठीक है, इसमें ये क्या है, पहले समास करना पड़ेगा इसमें, ठीक है, यहाँ पर पहले इसमें समास करना पड़ेगा, न जाता अजाता, नहीं तत्पुरुष समास हो गया, न जाता अजाता माने जो उत्पन्न नहीं हुआ है, ठीक है, ये नहीं तत्पुरुष हो गया, फिर इसका तीनों का समास होगा, अजात अजाता च मृता च और मूर्खा च। अजात मृत मूर्खा तेषाम अजात मृत मूर्खा नाम। कौन सा समास हुआ? पहले नहीं हो गया था, फिर इतरेतर योग द्वंद्व समास हुआ, ठीक है, कौन सा? इतरेतर योग द्वंद्व, माने अजात का मृत का मूर्ख का इतरेतर योग द्वंद्व समास कर दिया, ठीक है, सामान्य। और यहाँ पर ये जो षष्ठी है वो किस अर्थ में? निर्धारण में है, ध्यान दीजिएगा, का अर्थ नहीं है निर्धारण में, माने इन तीनों प्रकार के संतानों में से, ये आपको बताया निर्धारण में षष्ठी और सप्तमी दो विभक्तियाँ होती हैं, तो यहाँ षष्ठी कर दी है। अब ध्यान आया होगा, निर्धारण में षष्ठी है ये, ठीक है।
वरम, ये अव्यय है, ठीक है? वरम क्या है? अव्यय। आद्यौ माने आदि की दो, ये आदि माने आद्य, माने आदि की ये दो दो वचन है, द्विवचन है, ठीक है? तो इसमें क्या है? आदौ भावा आद्य, ऐसा बन जाएगा। यत प्रत्यय हो जाता आदि शब्द से दिगादि गण में मान करके यत प्रत्यय हो जाता है तो आदि यत ऐसा बन जाएगा। देखिए, ये आदि शब्द है और यहाँ पर इसमें क्या है? भव अर्थ में यत प्रत्यय हो जाता है, ठीक है? ये और ई चला जाएगा तो आद्य बन जाता है, ठीक है? अब ये आद्य किसको कहेगा? जो आदि में है। तो यहाँ पर आदि में क्या है? अजात और मृत, मूर्ख की अपेक्षा ये दोनों आदि में तो आद्य द्विवचन में आ गया, ये विशेषण बन जाता है, ठीक है? तद्धित प्रत्यंत शब्द बन जाता है। और कहते हैं ना नहीं, ठीक है। क्या अंतिमा तो यहाँ का सवर्ण दीर्घ हो गया आपका, ठीक है। अंतिमा, अंतिम तो है ये, माने अंते भवा, अंतिमा माने अंत में होने वाले को क्या बोलते हैं? अंतिमा, ठीक है। चलिए, सरल है। यहाँ पर क्या है? सकृत अलग है, अव्यय है। दुख कारऊ द्विवचन में तो दुखम करो, करोति यह सा दुख कर दुख को करने वाला, दुख को देने वाला, ठीक है। और दो ही इसलिए, दो प्रकार के इसे दुख करऊ हो गया द्विवचन में, ठीक है। आद्य पूर्व के समान, अंतिमा पूर्व के समान तो यहाँ पर क्या अंतिमा और तू। तो क्या है विसर्ग को पहले वो सको विसर्ग हुआ, विसर्ग को फिर दोबारा विसर्जनीय सहसे स हो गया, ठीक है। तो अंतिमस्तु हो गया, पदे पदे माने सप्तमी पद पद पर, ठीक है, पद पद पर तो सप्तमी है ये, ठीक है। बीप्सा में दो बार है, बीप्सा माने बीप्सा माने बार बार अर्थ को कहने के लिए, माने पद पद पर। चलिए आगे है किंचा, माने ये किम और चाला, किम अव्यय है, च भी अव्यय है, तो दोनों मिलाकर किंच का अर्थ है और भी है, ठीक है, और भी। वारम अव्यय गर्भस्राव गर्भस्रावो, ठीक है, तो पहले तो गर्भस्राव में समास हो जाएगा, गर्भस्य स्राव गर्भस्राव, षष्ठी तत्पुरुष हो गया, और फिर ये हसी च संधि हो गई है, रू के रेप को उ आध गुणा लग करके गर्भस्राव।
वरम ऋतुषु, ऋतु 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 माने ऋतु काल ठीक है? ऋतु माने सीज़न नहीं, ऋतु माने यहाँ पर एक स्त्री का संतान उत्पन्न करने का समय, वो ऋतुकाल कहा जाता है, ठीक है? तो ऋतुषु माने उन समय में न एव न एव तो वृद्धि रेची लग गया, और फिर यहाँ न एव नैव और अभिगमनम तो यहाँ आकाश सवर्ण दीर्घ लग गया, नैवाभिगमनम, ठीक है। अभिगमनम अभिगमनम का अर्थ होता है संबंध बनाना, ठीक है। इसको अर्थात वर्तमान की भाषा में कहें तो उसको मतलब एक स्त्री और पुरुष आपस में आ, संतान उत्पत्ति के लिए परस्पर सेक्स करना इसको कहते हैं संभोग करना, ठीक है। वरम जाता, तो यहाँ पर सिंपल है जाता, और ये ये भी अव्यय प्रेतो, तो प्रेता ये वास्तव में कैसे बनता है, ये ऐसे बनता है, प्रा प्लस ई, ई धातु है इणगतौ, ठीक है, और इससे कथा प्रत्यय आता है, ध्यान देंगे, ये ऐसे बनता है, माने प्र माने प्रकृष्ट रूप से अच्छी तरह से, इता माने चला गया है जो, उसको बोलते हैं प्रेता। लोग भूत प्रेत का अर्थ पता नहीं क्या लेते हैं, प्रेता का अर्थ है ऐसी आत्मा जो शरीर से निकल गई है, इस शरीर में नहीं है, शरीर से पृथक। और यहाँ पर हसी लग गया आपका, वरम अपि मिले हुए कुछ नहीं, अपि अव्यय च कन्या एव, तो वृद्धिरेची लग गया, ठीक है। जनिता, तो जन धातु से क्ता प्रत्यय है, ये स्त्रीलिंग में कन्या का विषय, कन्या के लिए आया है, ठीक है। वरम वंध्या, सामान्य भार्या पत्नी अर्थ बांझ, वंध्या माने बांझ। वरम अपि च ये सामान्य गर्भेशु, सप्तमी व्यक्ति बहुवचन है। वसति ही, ऐसा है, ध्यान देंगे यहाँ पर, ये वसति ही, ये क्या है, प्रातिपदिक है ये। एक तो वसति बनता है धातु का रूप, वसति वसता वसंती, वो नहीं है ये, वसति शब्द है, वसति का रूप चलेगा मति के समान, वसति ही वसति वसतया, ठीक है। तो वसति का अर्थ होता है निवास, माने रहना, स्थित रहना, ठीक है। ये यहाँ रहा है वसति ही, तो वसति का अर्थ है निवास, निवास का अर्थ होता है स्थित होना, माने गर्भ में ही स्थित होना।
देखिएगा। क्या अविद्वान आकाश सवर्ण दुर्गा दीर्घ लग गया, ठीक है। रूप द्रविण गुण युक्ता आपी, ऐसा है। तो पहले तो इसके अंदर समास होगा, रूप द्रविण गुण युक्ता इसके अंदर समास होगा। क्या समास होगा? पहले आपको करना पड़ेगा रूपम च द्रविणम च गुणाश्च इति रूप द्रविण गुणाः। कौन सा समास हो गया? इतरेतर योग द्वंद्व। फिर उसके बाद में युक्त, इसके साथ तृतीय तत्पुरुष करना पड़ेगा, क्योंकि अब ये पुत्र को कहेगा, ठीक है। तो रूप गुण, रूप द्रविण गुणैः युक्ताः, रूप द्रविण गुण युक्ताः पुत्राः तनयः, ठीक है। फिर ये तृतीय तत्पुरुष समास हो जाएगा इसके साथ में, ठीक है। और फिर यहाँ पर अतोर और अप्लुता दप्लुते और आदगुण एक पदांता व्यक्ति लग गया, ये समास हो गया आपका। तनया, ये तनया का अर्थ होता है पुत्र, ठीक है, पुत्र। चलिएगा, तो आज आपकी कक्षा, आपको मैंने इस कक्षा में मुख्य रूप से चार श्लोक पढ़ा दिए। आज एक तीन पढ़ाए हैं आपको, ठीक है, दो तीन अच्छे श्लोक हैं बहुत। इन तीनों श्लोकों से एक सार निकल के आ रहा है कि अभी तो और भी आएगा सार निकल के, कि प्रत्येक माता पिता को, प्रत्येक परिवारी जन को अपनी संतान को अच्छा विद्वान बनाना चाहिए, विद्वान के साथ धार्मिक भी बनाना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे की कक्षा में पढ़ेंगे और श्लोक है किंचा, इसी बारे में और भी कहा गया है। पुत्र की अच्छा मूर्ख पुत्र की निंदा में और भी कुछ बातें कही गई है। चलिएगा मित्रों, आपको अच्छा लगता है तो लाइक अवश्य किया करें, और आप चाहते हैं कि इससे संस्कृत भाषा हम सामान्य लोगों के बीच में ले जा सकेंगे तो आपसे निवेदन करता हूं कि आप अपनी सोशल प्लेटफॉर्म पर अवश्य लिंक को शेयर किया करें। यही आपका संस्कृत माता की सेवा में सबसे महान योगदान है। चलिएगा, सर्वेभ्यो नमः।